हम लोग आज भगवत गीता के आठवें अध्याय के ग्यारहवें श्लोक, ग्यारहवा श्लोक देख रहे हैं। तो पीछे बोलिए। यदक्षरं वेद विदो वदन्ति,
यदक्षरं वेदविदो वदन्ति।
विशन्ति यद यतयो वीतरागः।
विशन्ति यद् यतयो वीतरागः।
यद उससे पहले वाले श्लोक में, पहले वाले माता जी हेल्प कीजिए। यदिच्छन्तो ब्रह्मचर्यं चरन्ति,
यदिच्छन्तो ब्रह्मचर्यं चरन्ति।
तत्ते पदं संग्रह संग्रहेणा प्रवक्ष्ये।
तत्ते पदं सङ्ग्रहेण प्रवक्ष्ये।
यदक्षरं वेदविदो वदन्ति,
यदक्षरं वेदविदो वदन्ति।
विशन्ति यद यतयो वीतरागः।
विशन्ति यद् यतयो वीतरागः।
यदिच्छन्तो ब्रह्मचर्यं चरन्ति,
यदिच्छन्तो ब्रह्मचर्यं चरन्ति।
तत्ते पदं संग्रहेण तत्ते पदं संग्रहेणा प्रवक्ष्ये।
तत्ते पदं सङ्ग्रहेण प्रवक्ष्ये।
तो यहाँ पे भगवान ब्रह्म का वर्णन कर रहे हैं। ब्रह्म क्या है? तो कह रहे हैं यद अक्षरम वेद विदो वदंती, जो वेद विद हैं उसको, उस ब्रह्म को अक्षर, अक्षर मतलब ब्रह्म, ओम, ओमकार से सूचित करते हैं। वदंती मतलब बोलते हैं। वो ब्रह्म क्या है? ओम। जैसे हम कहते हैं ना कृष्ण और कृष्ण के नाम में कोई भेद नहीं है, तो कृष्ण हो गया वाचक और क्षमा कीजिएगा, कृष्ण का नाम हो गया वाचक और कृष्ण हो गए वाच्य। वाचक मतलब जो डिस्क्राइब कर रहा है और वाच्य मतलब जिसका डिस्क्रिप्शन हो रहा है, जिसका वर्णन हो रहा है। ये दो शब्द आएँगे टीका में तो उसको समझ में आ जाना चाहिए। ऐसे रूप गोस्वामी बोलते हैं वाच्यम वाचक मत दो, दो रूप हैं भगवान के, मतलब एक है उनका नाम और एक है नामी। तो नामी हो गया वाच्य मतलब जिसको नाम बोला जा रहा है, और नाम हो गया वाचक, जिस, जिसका जो नाम है। जैसे मैं कहूं कि पार्थ कृष्ण प्रभु, तो उसमें वाचक कौन हुआ? मैं हो गया, मैं तो हुई नहीं। पार्थ कृष्ण दास ये हो गया वाचक, और वाच्य कौन हुआ? पार्थ कृष्ण प्रभु, मतलब जो भक्त का नाम ले रहे हैं। नहीं समझ में आ रहा है? ये क्या है? माउस है। तो माउस शब्द क्या है? वाचक है, और ये माउस जो है ये वाच्य है। अब समझ में आ रहा है? दुनिया में हर चीज यही तो है, और क्या है? ये क्या है? माइक है। तो माइक शब्द क्या है? वाचक, और ये, ये क्या है? ये, ये वाच्य है। अब समझ में आ रहा है? अभी भी समझ में नहीं आया? कोई कठिनाई?
नहीं समझ में आ रहा है? वो कौन आ रहा है? एक मिनट रुक जाइए। अब आप नाम मत लीजिए, वो कौन आ रहा है? तुरंत बोल दिया पीताम्बर प्रभु, वाच्य नहीं। <laughs> वैसे सही बोला उन्हें, वाच्य आ रहा है मतलब जिनका डिस्क्रिप्शन किया जाएगा। अब इन्हें कैसे डिस्क्राइब करेंगे? लड़का बोल सकते हैं, ब्रह्मचारी बोल सकते हैं, ये सब वाचक हो जाएँगे ना इनके। जातिवाचक समझते हैं। जातिवाचक मतलब क्या? ये ब्राह्मण है तो ये ब्राह्मण शब्द उस जाति का वाचक हुआ कि नहीं है? अरे इंजीनियरिंग कर लोगे, इतनी बड़ी बड़ी बात और इतनी बात समझ में नहीं आ रही, वाचक और वाच्य। ये गृहस्थ है, ये ब्रह्मचारी है, ये सब वाचक शब्द हुए कि नहीं? इतना कठिन क्या है? ब्रेकफास्ट नहीं मिलेगा, समझ में नहीं आएगा तो। दिमाग नहीं लगा रहे हो, समझ में आ गया? ये कौन है? गौर निताई। तो गौर निताई शब्द क्या है? और ये कौन है? ये वाच्य है। जिस शब्द से आप किसी का वर्णन करते हो, वो शब्द वाचक हो गया और वो वस्तु वाच्य हो गई। इस जगत में वाचक और वाच्य क्या सेम होता है? नहीं होता है। हमारा नाम, मेरा नाम मुझसे अलग है और भगवान का में वाचक और वाच्य का भेद होता है। आप समझ में आ रहा है ना? तो जिस प्रकार से हम लोग कृष्ण और कृष्ण के नाम में भेद नहीं देखते, ऐसे ही जो वेद जानते हैं, वेद विद हैं, वो जो जानते हैं, वो जानते हैं कि ओम जो है, यह ब्रह्म को सूचित करता है, निराकार ब्रह्म को। उनके अनुसार निराकारवादी, ओम वैसे भगवान कृष्ण का नाम। तो इसको पहले नहीं बोलना, यदक्षरम वेद विद वदंती, जो वेद विद हैं वह ओम के द्वारा उस ब्रह्म का निरूपण करते हैं। भगवान कौन है? आप समझ में आया? जो भक्ति विद हैं, जो भक्ति जानते हैं, वह भगवान का वर्णन कैसे वदंती, किम वदंती, कथम वदंती, कैसे बोलते हैं? उनका नाम कृष्ण बोल करके। समझ में आया? तो जो वेद विद हैं, जो निराकार ब्रह्म के उपासक हैं, वह ब्रह्म को कैसे समझाते हैं? ओम बोल के। आप समझ में आए? देखिए, थोड़ा कठिन श्लोक है, लेकिन थोड़ा नई नई बात समझ में आ रही है, इसलिए आप समझ नहीं पा रहे होंगे, लेकिन समझ में आ जाएगा, थोड़ा विचार करें। जैसे मैं पूछूँ भगवान कौन है, तो आप क्या बोलेंगे? भगवान कृष्ण है। तो कहेंगे ब्रह्म क्या है, तो कहते हैं ओम ब्रह्म है। तो ओम जो है शब्द, वह ब्रह्म से अलग नहीं है, यह वह वेद वेद जानने वाले जानते हैं। हम खाली श्लोक समझा रहे हैं आपको, ओम या निराकार ब्रह्म पे ध्यान करने के लिए नहीं बोल रहे। विशंति मतलब प्रवेश करते हैं, यत यत यतयो वीतराग, यतः मतलब मुनिगण, उस ब्रह्म में जिसको वह ब्रह्म ओम के द्वारा मतलब वाचित करते हैं, डिस्क्राइब करते हैं, उस ब्रह्म में वो प्रवेश करते हैं कब? वीत राग, जब वह राग आदि से मुक्त हो जाते हैं। राग मतलब आसक्ति से मुक्त हो जाते हैं। इसके लिए वे क्या करते हैं? कहते हैं यदि तो उस ब्रह्म में प्रवेश करने के लिए ब्रह्मचर्यम चरंती, वह ब्रह्मचर्य का पालन करते हैं। तत्ते पदम संग्रहेणा प्रवक्षे, उस पद को समझा, को मैं बोल रहा हूँ, समझने का प्रयास करो। अब देखिए ब्रह्म का वर्णन ही कितना कठिन है, तो उसकी साधना कितनी कठिन होगी तो आप सोच लीजिए। कृष्ण भगवान है ये तो बड़ी आसानी समझ में आता है, ब्रह्म क्या है समझ में नहीं आता। लेकिन हम कर्तव्य बुद्धि से, क्यों क्यों कर्तव्य बुद्धि से? क्योंकि इस साधना का क्या फायदा फायदा होगा और अनन्य भक्ति से का क्या फायदा होगा आपको तब समझ में आएगा कि कॉन्ट्रास्ट दिखा रहे हैं भगवान। देखो ये करने से यहाँ पहुंचोगे और ये करने से यहाँ पहुंचोगे, इसलिए इन श्लोकों को बोल रहे हैं। ये योग मिश्रित भक्ति का वर्णन हो रहा है। जो वेदों के ज्ञाता हैं, जो ओंकार का उच्चारण करते हैं और जो संन्यास आश्रम के बड़े बड़े मुनि हैं, वे ब्रह्म में प्रवेश करते हैं। ऐसी सिद्धि की इच्छा रख करने वाले ब्रह्मचर्य व्रत का अभ्यास करते हैं। अब मैं तुम्हें वह विधि बताऊँगा जिससे कोई भी व्यक्ति मुक्ति लाभ कर सकता है। तो अब किस प्रकार से वो करते हैं उसका वर्णन 12 और 13 तक आएगा। उस चौदहवें श्लोक में शुद्ध भक्ति का वर्णन होगा। एक बार जाके फिर से पढ़िएगा तो फिर और समझ में आएगा मैं क्या बोल रहा हूँ। गीता भूषण टीका, हमेशा तो हम कहानी नहीं सुना सकते, कुछ तत्व की बात भी आएगी। गीता में, भगवत गीता में थोड़ा तत्व का निरूपण भी होता है, थोड़ा सीख लेना चाहिए। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप अर्जुन के साथ में हैं। <laughs> अब टीका में यही बोल रहे हैं। देखिए, मैं प्राण को आज्ञा चक्र में स्थित करने की विधि को समझ नहीं पा रहा हूं। हमको भी समझ में नहीं आ रहा है, ऐसा नहीं कि आपको समझ में नहीं आ रहा है, मुझको भी जो समझ में नहीं आ रहा है क्या है। अतएव यह बताइए कि वह विधि क्या है, किसका जप करना है, ध्यान का विषय क्या है और उससे क्या प्राप्य है। मान लो ये प्रश्न करते हैं, इस प्रश्न की आशंका पर भगवान कहते हैं कि जो वेदविद हैं वे ओम ओम ही उस जो वे, ये वह शब्द नहीं आना चाहिए, जो वेदविद हैं वह ये जानते हैं, ऐसे होना चाहिए, वे जानते हैं कि ओम ही उस अक्षर ब्रह्म का वाचक है, अर्थात ब्रह्म को ओम से जाना जाता है। समझ रहे हैं बात? बात सीधी ये बोली जा रही कि जो वेद जानते हैं वो जानते हैं कि ब्रह्म को ओम से जाना जाता है। इतनी बात समझ में आती? ठीक। यानी ओम का उच्चारण करना है और ध्यान का विषय है ब्रह्म। किसके लिए? जो ब्रह्मवादी हैं, हमारे लिए नहीं। प्रभुपाद इसको तात्पर्य में समझा देंगे। वे संन्यासी जिनकी अविद्या विनष्ट हो चुकी है, राग वीत राग, राग इत्यादि उनके मन में नहीं है, राग द्वेष से मुक्त हैं, वे इस विज्ञानम एक रस ब्रह्म को प्राप्त होते हैं जिसको ओम से इंगित किया जाता है। इसका अर्थ क्या है? देखिए, एक रस होने का क्या अर्थ होता है? जिसमें कोई विविधताएं नहीं है, जिसमें कोई परिवर्तन नहीं है। वैसे भगवान में भी एक रस है, भगवान में एक रस किस प्रकार से है? भगवान कभी अपने गुणों से च्युत नहीं होते। अगर जीवों पे कृपा कर रहे हैं तो हर परिस्थिति में कृपा ही कर रहे हैं। अगर वो सुंदर हैं तो कब सुंदर हैं? अनादिकाल से सुंदर हैं और अनंत काल तक सुंदर रहेंगे। अगर शक्तिशाली हैं, अनादिकाल से शक्तिशाली हैं और अनंत काल तक शक्तिशाली रहेंगे। तो भगवान भी एक रस हैं, लेकिन उनमें विविधताएँ हैं। वहाँ पे एक रस एक रस मतलब एक ही तरह का अपरिवर्तनशील होने का अलग अर्थ है। यहाँ पे ब्रह्म का अर्थ क्या है एक रस होने का? इसमें कोई विविधता है, इसमें वैरायटी नहीं है। हाँ आप लोग एकदम महाप्रभु की तरह सुन रहे हैं। <laughs> हाँ ना, कुछ कह नहीं रहे, समझ नहीं आ रहा है, समझ में आ रहा होगा इतना करने तो ना, ठीक। उस उभय रूप ब्रह्म को जानने की इच्छा से वे गुरुकुल वास आदि लक्षण नैष्ठिक ब्रह्मचर्य का पालन करते हैं। उभय रूप मतलब एक ब्रह्म निराकार ब्रह्म और एक ब्रह्म ओंकार, जो शब्द रूप में है, वाचक रूप में और वाच्य। उस ब्रह्म जो वाच्य है उसको प्राप्त करने के लिए बार बार ओम का उच्चारण करते हैं और ब्रह्मचर्य आदि का पालन करते हैं गुरुकुल में रहते हुए। समझ में आ रहा है? भाई हम हरे कृष्णा क्यों कर रहे हैं? ताकि हम हरे कृष्णा के भी, हरे कृष्णा को भी समझें और कृष्ण को भी समझें। ये बात समझ में आ रही है? क्या हम हरे कृष्णा को समझते हैं? हरे कृष्णा को समझ रहे हैं हम लोग? भाई भगवान का हरे कृष्ण मंत्र भी तो सच्चिदानंद है, अभी कहाँ समझ पाए? अब इसके लिए निरुत्साहित होने की ज़रूरत नहीं। वेद कहता है ना समझ पाओ, लेकिन बार बार बोलोगे तो समझ में आ जाएगा भगवान की कृपा से। उसी प्रकार से ओम किस प्रकार से ब्रह्म है, क्या समझ में आता है? नहीं आता है। लेकिन जो लोग इस प्रकार के पथ को चलना चाहते हैं, वो गुरुकुल में जाते हैं, ब्रह्मचर्य का पालन करते हैं, ओम ऐसे करके बोलते हैं, फिर उनका अंतःकरण शब्द से मतलब शुद्ध हो जाता है और वे समझ पाते हैं। मैं थोड़ा कुछ बात कहना चाहता हूँ, कठिन होगी, थोड़ा ध्यान पर सुनिए। क्या जगत में आप भोगों की अभिलाषा, भोगों के सुख का अनुभव कर पाते हैं? अरे हर चीज़ में कठिन सोचते बड़ा कठिन उत्तर होगा। हाँ करते हैं। हाँ मतलब अनुभव करते हैं। अनुभव करते हैं कि नहीं? खाना, सुनना सुनना, छूना, जो भी अनुभव तो कर रहे हैं ना। ये इसलिए हो रहा है क्योंकि हमारा चित्त अभी भोग को ग्रहण कर रहा है। क्या कहते हैं? विषयाकार चित्त। क्या नाम शब्द बोला मैंने? विषयाकार चित्त। ऐसा चित्त जो विषयों को ग्रहण करता है। ठीक? तीन प्रकार के चित्त हो गए। एक हो गए विषयाकार चित्त जिसका अनुभव हम कर रहे हैं। भगवान को ग्रहण नहीं कर पाता है, पकड़ नहीं पाता भगवान के क्या सुख है भक्ति में, या और भोगों को पकड़ लेता है। यस, ये समझ में आ रहा है। अब ये लोग जो ओम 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 करते रहते हैं, मतलब साधना करते हैं, तो इनका चित्त शुद्ध हो जाता है, लेकिन ये भगवान के भक्त नहीं है, तो इनका चित्त हो जाता है ब्रह्माकार चित्त या आत्माकार चित्त। मतलब ये ब्रह्म का अनुभव कर पाते हैं और इस जगत का अनुभव नहीं कर पाते।
कुछ समझ में आ रही बात? उनको अब विषय उनके कानों में प्रवेश नहीं करता, उन्हें समझ में नहीं आता जगत का भोग क्या है, ना वो नहीं पकड़ते। वो एक लाइक ज़ीरो और वन है। अगर आप भगवान की भक्ति का सुख अनुभव करने लग जाएँगे तो जगत का भोग आपको नहीं समझ में आएगा, उसको उसको टच ही नहीं करेंगे। प्रेमावस्था में विषय भोग की कोई मतलब होता ही नहीं कि उसको उसको रजिस्टर ही नहीं करता, उस, उसको अनुभव ही नहीं होता इस प्रकार तो अब मैं क्यों बोल रहा हूँ तो उसी ये जो हो मतलब यही बात बोल रहे हैं वीत रागा, राग आदि से मुक्त होकर अविद्या से व्यक्ति मुक्त हो जाता है तो विषयों को ग्रहण करना बंद कर देता है। और ये कैसे करते हैं लोग? ओ ऐसे करके ओम ओम करते रहते हैं, ओम करते हैं और ग्रंथ इत्यादि पढ़ते हैं। ये इनकी मोटी मोटी साधना हम समझ पा रहे हैं। आपको करना नहीं है, लेकिन करना नहीं तो बता क्यों रहे हैं, क्योंकि इसे टीका में लिखा है इसलिए इसका वर्णन कर रहे हैं। मैं उस पद का और उसको प्राप्त करने का उपाय का वर्णन करूँगा ताकि तुम आसानी से उस विद्या को प्राप्त कर सको। संग्रह का शाब्दिक अर्थ है जिसके द्वारा सत्य को सम्यक रूप से ग्रहण किया जा सके। सम्यक ग्रह, ग्रह मतलब पकड़ना। तो मैं बोल रहा हूँ ताकि तुम समझ सको। ठीक, तात्पर्य पढ़िए अनुपम कृष्ण प्रभु।
श्री कृष्ण अर्जुन के लिए षट चक्र योग की विधि का अनुमोदन कर चुके हैं, जिसमें प्राण को भौहों के मध्य स्थिर करना होता है। यह मानकर कि हो सकता है कि अर्जुन को षट चक्र योग अभ्यास न आता हो, कृष्ण अगले श्लोक में इसकी विधि बताते हैं। भगवान कहते हैं कि ब्रह्म यद्यपि यद्यपि अद्वितीय है कि।
ब्रह्म अद्वितीय है मतलब इस जगत में ब्रह्म के अलावा और कुछ नहीं है, सब कुछ ब्रह्म की परिणति है। यस्य प्रभा प्रभवतो जगदंड कोटि कोटीष्वशेष वसुधादि विभूति ब्रह्मणम तद ब्रह्म अनंतम तद ब्रह्म निष्कलम अनंतम अशेष भूतम गोविंदमादि पुरुषम तमहम भजामि। ये ब्रह्म संहिता बहुत सुंदर है, इस पे अगर श्लोकों को समझा जाए तो बहुत सारे तत्वों को समझ में आ जाएगा। लेकिन आप लोग ज्वाइन करेंगे तो हम लोग आगे क्लास कर सकते हैं, ठीक है। <laughs> लॉकडाउन प्रसादा माता रहे और लॉकडाउन चलता रहे तो कोई दिक्कत नहीं है, कथा वगैरह चलती रहे इसमें। खैर <laughs> खाली प्रसाद की दिक्कत है यार, अभी तो कोई दिक्कत नहीं है अभी तक। तो हम बात कर रहे थे कि जो ब्रह्म है ये भगवान श्री कृष्ण की प्रभा है, उनके दिव्य शरीर से निकलने वाली दिव्य ज्योति है और उसी में सारे वैकुंठ जगत है और उसी में एक जगह भौतिक जगत रहता है, सभी सभी का उच्च स्थान कहलाता है। तो वस्तुतः सभी जगह ब्रह्म हमको दिखता है इसलिए नहीं क्योंकि हमारा विषयाकार चित्त है, विषय को ग्रहण करने वाला चित्त है, इसलिए ब्रह्म हमको अनुभव नहीं होता। लेकिन उसी ब्रह्म की ज्योति से सूर्य की रोशनी आती, ठीक है।
पढ़िए।
किंतु उसके अनेक स्वरूप होते हैं। विशेषतया निर्विशेषवादियों के लिए अक्षर या ओंकार ब्रह्म है।
ये वाच्य और वाचक की तरह, जैसे हमारे लिए भगवान का नाम ही भगवान है, भगवान और भगवान के नाम में अंतर नहीं है, ऐसे ही वह ब्रह्म को ओंकार से वाचित करते हैं, बोल, बुलाते हैं। अब समझ में आ रहा, बुलाते हैं। वो ब्रह्म क्या है? ओंकार। यस,
कृष्ण यहाँ पर निर्विशेष ब्रह्म के विषय में बता रहे हैं, जिसमें संन्यासी प्रवेश करते हैं।
अब समझ में आ रहा होगा, मैं समझता हूँ। इस क्लास में जब भी प्रभु जी पूछे समझ में आ रहा है तो यस ही बोलना होता है, नो कभी नहीं बोलना चाहिए, ताकि जल्दी जल्दी समाज क्लास समाप्त हो जाए, हम जाके सो जाए। ऐसा होता है? यस <laughs> यस, हर चीज में यस <laughs> यस। चलिए ठीक है, यस, आगे बढ़िए।
ज्ञान की वैदिक पद्धति में छात्रों को प्रारंभ से गुरु के पास रहने से ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करते हुए ओंकार का उच्चारण तथा परम निर्विशेष ब्रह्म की शिक्षा दी जाती है।
ये प्रभुपाद जी वेदविद की बात कर रहे हैं। एक बात ध्यान रखना, देखिए आध्यात्मिक विषय में, आध्यात्मिक शिक्षा में और भौतिक शिक्षा में अंतर ये है कि भौतिक शिक्षा में आपको, हमको इंद्रिय संयम करने की कोई खास आवश्यकता नहीं। आईआईटी में जैसे हम देखते थे कि लोग सिगरेट भी पी रहे हैं और फिर भी टेन पॉइंट लेके आ जाते हैं। लेकिन आध्यात्मिक जगत में, आध्यात्मिक विषयों में अगर इंद्रिय संयम नहीं है तो कितना भी बोला जाए वो समझ में नहीं आएगा। इसीलिए भगवान क्या बोलते हैं? हाँ। श्रद्धावान लभते ज्ञानम तत्परः संयतेन्द्रिय ज्ञानम लब्ध्वा परम शांतिम अचिरेणाधिगच्छति। जो श्रद्धावान है, यानी शास्त्रीय श्रद्धा से युक्त है, गुरु वैष्णव में शास्त्र में श्रद्धा है और इंद्रिय है, इंद्रिय संयम है उसका, भोगों में नहीं जाने था और तत्पर है, भगवान की सेवा में लगा रहता, ऐसे व्यक्ति को ज्ञान प्राप्त होता है। क्या क्या गुण आपने देखे? श्रद्धावान, तत्पर और इंद्रिय संयम। फिर से रिपीट करें, श्रद्धावान, तत्पर और इंद्रिय संयम। तो ये तीन रहना चाहिए, अगर नहीं रहेगा तो ज्ञान धारण ही नहीं कर पाएगा। जैसे कल एक भक्त एक बाल्टी में खूब सारा महाप्रसाद लेके आए, तो मैं उसको ग्लास में ले रहा था, एक भक्त बोले मेरे को भी दे दो, मेरे को भी दे दो। तुमने कहा जेब में दे दें। अगर मान लीजिए कोई जूस लेके आया है तो जो हमारे साथ समुद्र प्रभु आप बांट रहे थे, हाँ ये बांट रहे थे, वो कहा ये भक्त थे दे दो दे दो। हमने कहा भाई पात्रता तो लेके आओ, पात्र तो लेके आओ, तब तो कृपा मिलेगी। समझ रहा, जेब में थोड़ा रख दिया जाएगा आपका रसगुल्ला या जो भी है, मतलब जूस उसका। तो इसीलिए कुछ अपनी भी पात्रता की आवश्यकता है, इंद्रिय संयम करना आवश्यक है। इस संबंध में भगवान के बारे में बड़ी सुंदर उक्ति है कि भगवान को अगर हम जल्दी संतुष्ट करना चाहते हैं तो तीन चीजें करनी होती हैं। एक, कि हमें अपनी इंद्रियों पर संयम करना होता है। दूसरा, दूसरों पे दया करनी होती है। और तीसरा, जैसे भगवान रखें वैसे संतुष्ट रहना होता है। याद हुआ आपको? इंद्रिय संयम, दूसरों पे दया और जैसे भगवान रख रहे हैं वैसे उसमें संतुष्ट रहना चाहिए। नहीं, देखिए, कुछ शरीर की आवश्यकता है, मान लीजिए पंखा नहीं चल रहा है, गर्मी लग रही है तो तो आपको इंचार्ज को बोल सकते हैं, वो तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन कहो कि अब एसी भी चाहिए और बहुत अच्छा वो व्यवस्था चाहिए, नहीं। जो हमारा कर्म है उसके अनुसार हम लोग बहुत अच्छी अवस्था में ये मान रहे हैं कि हम लोग को लॉकडाउन का कोई ज्यादा प्रभाव नहीं हो रहा। ये किसकी कृपा है? अब मैं वो शब्द बोलना नहीं चाहता भी, किसी भक्त ने मुझे बताया, मेरा मन घबरा गया था तो सुन करके, लेकिन किस प्रकार से लोग लॉकडाउन में पागल हो रहे हैं, उन्होंने कहा कि क्यों बता दिया इन्होंने मेरे को, लेकिन एकदम मैं मतलब हृदय हमारा थोड़ा सॉफ्ट रहता ना, सुन करके बड़ा घबराहट हो गई। लेकिन सोच रहे थे कि किस प्रकार से लोग परेशान हैं। सोचो हम इस रूम में बंद कर दिए गए होते तो। हाँ, लोगों के घर भी तो छोटे छोटे, हम लोग तो घूम रहे हैं पूरा पूरा गार्डन में घूम रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, बारह एकड़ का हमारा एरिया है। तो इस प्रकार से हम देख रहे हैं कि भगवान की कृपा से वो बाहर सब कुछ जलन चल रही है, लेकिन भक्तों के लिए भगवान सब आराम से व्यवस्था कर रहे हैं। खैर, हम वापस टॉपिक पे आ जाते हैं। बात ही कर रहे थे कि ये लोग शिक्षा, मतलब मैं ब्रह्मचर्य में बोला था, ब्रह्मचर्य जो है इत्यादि शिक्षा क्यों दी जाती थी? इंद्रिय संयम के ना किए बिना व्यक्ति वैदिक ज्ञान को धारण नहीं कर सकता, ये बात। एक और इंटरेस्टिंग बात है कि इंद्रिय संयम जब हम करते हैं तो इंद्रियों की शक्ति बढ़ जाती है। आपको याद है गीता का श्लोक, सुखम आत्यंतिकम यत्तद बुद्धि ग्राह्यम अतीन्द्रियम। उस आध्यात्मिक सुख जिसमें कोई दुख मिश्रित ना हो उसका अनुभव कर, कैसे कर सकते हैं? जब हमारी इंद्रियां अतीन्द्रियां हो जाएं, शुद्ध हो जाएं। इस संबंध में एक भक्त ने बहुत सुंदर शिक्षा दिया कि क्यों भक्ति में हमको पूर्ण सुख नहीं मिल रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं हम असत्संग कर रहे हैं, तो उसको हमें निराशायित नहीं होना, इसे कट डाउन करना है। देखिए, बहुत गंभीर बात है। जैसे हम अभी टीका पढ़ रहे हैं, प्रभुपाद जी के शब्दों को पढ़ रहे हैं, हम प्रभुपाद जी के संग प्राप्त कर रहे हैं, ये तो मानते हैं, जीव गोस्वामी बात इसे बताते हैं। अखबार पढ़ रहे हैं तो, न्यूज पढ़ रहे हैं तो नहीं, क्या जिसने लिखा है उसका संग प्राप्त कर रहे हैं। हाँ, आप समझ में आया सत्संग? जिस प्रकार से जिस वा, जिस वाणी में तद्वाग विसर्गो, जिस कथा में, जिस लिटरेचर में भगवान का नाम आता है, वह शुद्ध करने वाली होती है। व्यतिरेक में देखिए, यही भगवान की इच्छा है, अन्वय व्यतिरेकाभ्याम, किस प्रकार से भक्ति में आगे बढ़ोगे और किस प्रकार से अपराध करने से पीछे जाएंगे, दोनों चीज समझिए। हम गाड़ी चलाते हैं तो यह भी देखते हैं कि एक्सीडेंट ना हो, गड्ढे में ना जाए गाड़ी, इजंट it? सही बोल रहा हूँ शास्त्री जी? अन्वय व्यतिरेकाभ्याम, अन्वय डायरेक्टली भक्ति कैसे करोगे, व्यतिरेक मतलब कैसे जो भक्ति से में जो अपराध है उसे बचना है, दोनों चीजों को समझना है, तब प्रगति करेंगे।
तो बड़ा सूक्ष्म है। दुनिया के लोगों की तरह लिखी गई बातें बहुत हमारी चेतना को पॉल्यूट करने वाली होती हैं। तो वह भी असत्संग है। आप कहेंगे, प्रभु जी, इतनी सारी बातें पहले बता देते तो हम भक्ति करते ही नहीं। लेकिन ये सब सूक्ष्म चीज़ें हैं, इसका विचार करना पड़ेगा। पढ़ी हाँ पढ़ रहे थे, पढ़ी पढ़ी।
इस इस प्रकार वे ब्रह्म के दो स्वरूपों से परिचित होते हैं।
कौन सा ब्रह्म का दो स्वरूप? एक निर्विशेष ब्रह्म और उसका वाचक ओमकार शब्द। यस।
यह प्रथा छात्रों के आध्यात्मिक जीवन के विकास के लिए आवश्यक है, किंतु इस समय ऐसा ब्रह्मचर्य जीवन, अविवाहित जीवन बिता पाना बिल्कुल संभव नहीं है।
इस पे एक थोड़ी सी विनोद की बात मेरे मन में आ रही है कि मान लो कोई 24 साल का बच्चा है बच्चा लड़का है, अब वो घर वाले उसको गृहस्थ तो बनाना चाहते हैं 25 साल में, लेकिन उनको पूछो आपने हमको आश्रम तो जाने दिया नहीं, तो अभी मैं 25 साल में आश्रम में जाऊँगा 50 साल में शादी करूँगा। सही बोला गलत बोला 25 साल तक तो आपने मेरे को जाने नहीं दिया, कचरा कर दिया, तो मेरी तो पढ़ाई हुई ही नहीं अभी। तो 25 साल में ब्रह्मचारी आश्रम ज्वाइन करता हूँ 50 साल में शादी कर लूँगा, कोई दिक्कत नहीं। <laughs> भाई तरीके से आप कहो कि आप आप कह रही हो, आप कह रहे हो कि 25 साल में शादी हो जाना चाहिए, तो पाँच साल में आपने गुरुकुल में कहाँ भेजा? भेज दिया कॉन्वेंट स्कूल में यार कहीं और जगह। वो देखो, वो तो माता पिता को पता नहीं, इसलिए ब्लेम नहीं कर सकते। लेकिन नहीं हुआ ना शिक्षा हमारी, इंद्रिय संयम की शिक्षा तो हुई नहीं। तो पहले पढ़ तो लेने दीजिए, उसके बाद शादी करेंगे पचास साल में। उसके बाद पचास साल में संन्यास लेना खत्म करना। <laughs> तब तक माता पिता रहेंगे ही नहीं। <laughs> ठीक है कि नहीं? लेकिन ये बहुत महत्वपूर्ण है। ब्रह्मचर्य के बारे में लड़कों को पता भी नहीं है और कितना शक्तिशाली हो सकता है। छोटा सा बात बोलना चाहता हूँ। अब आजकल संभव इसलिए नहीं कि सब तरफ़ गंदगी ही गंदगी है, लेकिन पतिव्रत धर्म ये लड़कियों को बहुत शक्तिशाली बनाता है और ब्रह्मचर्य लड़कों को बहुत शक्तिशाली बनाता है। कहानी तो आप जानते ही हैं या नहीं जानते होंगे, एक चलिए थोड़ी कहानी लेकिन ये बहुत, चलिए सुना देते हैं, बड़ी इच्छा है सुनाने की कि एक माता जी थी, उनका लड़, उनका पति जो था वह कोढ़ी था, चैतन्य चरितामृत में उसका वर्णन आता और वह एक वैश्या के प्रति आसक्त था। तो उसने उस वैश्या की बहुत सेवा करी ताकि वह उसके पति को कुछ सुख दे सके। तो वैश्या ने कहा ठीक है, उसको लेके आ सकते हो। एक रात्रि को जब वो लेके आ रही थी तो उसकी पांव मंडव मांडव ऋषि के पे लग गई, जो मांडव ऋषि को सूली पे चढ़ाया गया हुआ था। उन्हें बड़ा कष्ट हुआ और उन्हें शाप दिया कि तुम्हारा पति मर जाए सूरज उगते हुए, कल सूरज उगेगा तो तुम्हारा पति मर जाएगा। तो उन्हें कहा कि अच्छा ऐसा है तो मैं अगर मेरा मन मेरे पति के अलावा कहीं और भी और गया है कहीं भी और ना गया हो तो इस व्रत पाल के पालन की शक्ति पे मैं कहती हूँ कि सूर्य कल उगेगा ही नहीं, और सूर्य नहीं उगा। इतनी शक्ति सोच, इतनी शक्ति। और फिर ब्रह्मा जी, विष्णु और शिव जी आते, कहते ऐसा करते हैं, आप सूर्य उगने दीजिए। <laughs> भगवान रिक्वेस्ट कर रहे हैं, आप सूर्य उगने दीजिए, सूर्य उगेगा, फिर आपका पति मर जाएगा, फिर हम ज़िंदा कर देंगे। तो क्या ठीक है। तो फिर सूर्य उगता है और उसके बाद वह मर जाता है उसका पति, और फिर वह उसको जगह जिला देते हैं और उसका कुष्ठ भी ठीक हो जाता है, उसकी मति वैश्या से भी हट जाती है। इतना शक्तिशाली। ऐसे ही एक नल दमयंती के बारे में होता है, बहुत लंबी कथा है, लेकिन उसका एक अंश है कि नल राजा जो है वो चले जाते हैं जंगल में, वो अपनी पत्नी को छोड़ देते हैं। पत्नी उठती है, देखती है पति चला गया है, तो एक शिकारी उनपे बुरी दृष्टि डालता है, तो एकदम स्मरण करती है कि अगर राजा नल के अलावा मेरा चित्त कहीं और ना गया हो तो ये व्यक्ति तुरंत अभी जल के खत्म हो जाए, खत्म हो गया, तुरंत जल के समाप्त हो गया। ऐसे ही द्रौपदी जो महान सती स्त्री थी, स्त्री थी, उनको उनका अपमान करने की वजह से ही पूरा कुरुवंश ध्वंस हो गया। तो आप देख सकते हैं कि स्त्रियों को अगर पति के प्रति समर्पित किया, बनाने की ट्रेनिंग दी जाए तो कितना बड़ा शक्ति हो सकती है। इसी तरह जो कोई पुरुष है अगर ब्रह्मचर्य का पालन करें तो कितना शक्ति बढ़ सकती है। इन सब का कोई ट्रेनिंग ही अब समाज में समाप्त हो गई। बताइए कहाँ शिक्षा दी जा रही है। और वास्तविक बात यही है कि स्त्रियों को बहुत अधिक एजुकेशन देने से क्या होता है, इंडिपेंडेंस हो जाता है। इंडिपेंडेंस तो आ जाती है लेकिन बुद्धि उतनी ही रहती है। प्रभुपाद जी इस बात को हम बता रहे थे अमेरिका में, और ये हो रहा है। अमेरिका में क्यों सिंगल मदर चल रही हैं? कोई व्यक्ति आता है, स्त्रियों का भोग करता है, बच्चे हो जाते हैं, बेचारी वो ज़िंदगी भर काम करती है बच्चे को पालने के लिए। वो समझ नहीं पाते किस प्रकार से ये उच्छृंखल पुरुष उनका भोग करने के, के चक्कर में रहते हैं। बहुत खराब स्थिति है। ज़्यादा व्याख्या नहीं करना चाहते, बस खाली ये बोलना चाहते हैं कि ये शिक्षा की मूल सिद्धांत है जिसका पूरी तरह भी लोप हो चुका है। तो प्रभुपाद कहना संभव ही नहीं है सब करना, लेकिन फिर भी सिद्धांत पकड़ना चाहिए। पढ़िए।
विश्व का सामाजिक ढांचा इतना बदल चुका है कि छात्र जीवन के प्रारंभ से ब्रह्मचर्य जीवन बिताना संभव नहीं है।
अभी तो हमने आईआईटी में देखा, तो मेरे सामने देखा ब्राह्मण परिवार के अच्छे बच्चे मांस खाना चालू करते हैं। पता है क्या बोलते थे सीनियर? अरे तुम अमेरिका जाओगे वहाँ क्या खाओगे, अमेरिका जाओगे तो क्या खाओगे, अभी से ट्रेनिंग ले लो। ये स्थिति आ जाती एकदम। आईआईटी में जो लड़के होते हैं ना वो बिल्कुल खराब नहीं आते, बहुत अच्छे, ऐसे आसानी से नहीं होता आईआईटी में सिलेक्शन। अब मत सोचो कि खराब लड़के आते हैं, वो आकर के सब उनको महात्माओं का संग प्राप्त करके सब बिगड़ जाते। एक बार हम लोग मंगल आरती जा रहे थे, देखा कुछ लोग जो है सिगरेट पी करके आ रहे हैं, इतना दुख लगा। सब अच्छे लड़के होते हैं, एक भी लड़का मैं नहीं मानता आईआईटी में खराब आता हूँ, बहुत मेहनत करनी पड़ती, लेकिन सब संग की वजह से दूषित हो जाते, बहुत खराब है। यस,
यद्यपि विश्व में ज्ञान की विभिन्न शाखाओं के लिए अनेक संस्थाएँ हैं, किंतु ऐसी मान्यता प्राप्त एक भी संस्था नहीं है जहाँ ब्रह्मचर्य के सिद्धांतों में शिक्षा प्रदान की जा सके। ब्रह्मचर्य के बिना आध्यात्मिक जीवन में उन्नति कर पाना अत्यंत कठिन है।
अब थोड़ा और कठोर बोलूँगा। ये शुकदेव गोस्वामी का वचन है, जो अबृहत व्रत होते हैं। सुनना चाहेंगे? वह भगवत धाम नहीं जा सकते। जो बार बार ब्रह्मचर्य का खंडन करते हैं, वह भगवत धाम नहीं जा सकते। किसका वचन है? शुकदेव गोस्वामी। पढ़िए।
अतः इस कलियुग के लिए शास्त्रों के आदेशानुसार भगवान चैतन्य ने घोषणा की है कि भगवान कृष्ण के पवित्र नाम हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्णा
हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्णा कृष्णा, हरे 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 राम हरे राम राम राम, हरे हरे।
के जप के अतिरिक्त परमेश्वर के साक्षात्कार का कोई अन्य उपाय नहीं है।
अब पॉजिटिव पॉइंट ये है कि अभी तो हमने बोल दिया, लेकिन अरे प्रभु जी ब्रह्मचर्य, कैसे ब्रह्मचर्य का पालन करें? श्रील प्रभुपाद जी के शिष्यों को प्रभुपाद बोल रहे थे एक बार, अगर कोई व्यक्ति 25 साल ब्रह्मचर्य का पालन करता है तो उसकी बुद्धि बहुत अच्छी हो जाती है और वह कुछ भी सुनता है तो वह याद कर लेता है। तो सारे जो शिष्य थे वो नीचे देखने लगे, मुँह लटका करके। फिर प्रभुपाद ने कहा, कोई बात नहीं, अब हरे कृष्ण जप करिए, सब ठीक हो जाएगा। तो भगवान का नाम बहुत शक्तिशाली है। अजामिल भी तो नहीं कर पाया ब्रह्मचर्य का पालन। ध्यान दीजिएगा, मैं लाइसेंस नहीं देने के लिए बोल रहा हूँ कि नियम डिस्टर्ब करने हैं, ऐसा नहीं बोल रहा हूँ। <laughs> लेकिन हम लोगों को तो वही विगत विक्लव, कलयुग में जीव गोस्वामी बोलते हैं नम्र होना बहुत आसान है। आप लोगों को नम्र होने में कुछ कठिनाई लग रही है क्या? नहीं? अच्छा। <laughs> नम्र होना इसलिए आसान है कलयुग में क्योंकि योग्यता कुछ है ही नहीं। मंद सुमंद मतयो मंद भाग्य ही उपद्रता। हरे कृष्ण जब करते मन नहीं लगता, भागवत सुनते मन नहीं लगता, गीता सुनते कहीं परेशानी, बहुत परेशानी। दो घंटा हम ठीक से बैठ नहीं सकते तो बाग, बाग क्या साधन करेंगे? तो इसीलिए हरे नाम हरे नाम हरे नाम एवं केवलम कलो नास्तेव नास्तेव गतिरन्यथा। भगवान मैं बहुत पतित हूँ, आप कृपा करके, मेरे को कोई योग्यता ना ब्रह्मचर्य ना कुछ, आप मुझे कृपा करके मेरा उद्धार कीजिए। बहुत अच्छी बात है। कोई इस पे प्रश्न है? नहीं तो फिर अगला श्लोक हम देखेंगे। एनी क्वेश्चंस? यस प्रभु, प्रश्न का है।
तो प्रभुपाद जी एक जगह बोले हैं कि there are two kinds of sense gratification subtle sense gratification and gross.
हाँ एक स्थूल इंद्रिय तृप्ति है और एक सूक्ष्म इंद्रिय तृप्ति है। यस।
दोनों प्रकार की होती है, दोनों से फ़र्क पड़ता है।
हाँ?
दोनों से फ़र्क पड़ता है मतलब।
दोनों से फ़र्क पड़ता है। देखिए, कम से कम पहले स्तर पे हम स्थूल इंद्रिय तृप्ति से तो दूर रहें और कलयुग में मन के पापों को ग्रहण नहीं किया जाता है। लेकिन ये स्वाभाविक सी बात है कि मन अगर हम बार बार छोड़ देते हैं भोगों में तो फिर स्थूल रूप में भी परिवर्तित हो जाता है। देखिए, हम जहाँ कहीं भी भी हों, भगवान की तरफ़ हमेशा उन्मुख हो सकते हैं। तो इसलिए हम लोगों को निराशा होने की ज़रूरत नहीं है। भगवान का नाम एक ऐसा हवाई जहाज़ है जो सब कुछ सारे सद्गुण दे देगा, सारे सद्गुण दे देगा। भगवान की भक्ति एक ऐसी चीज़ है, सारे सद्गुण दे देगा। अजामिल जैसे व्यक्ति को भगवान ने अपने वैकुंठ से दूत भेजे बचाने के लिए तो अब क्या कहा जाए? प्रभुपाद जी कहते हैं, जो लोग उतने पापी नहीं हैं जितना कि अजामिल थे तो उस अजामिल था तो उनका भी उद्धार हो ही जाएगा। मेरी तो बड़ी इच्छा होती है, आप लोगों ने कभी सुना नहीं होगा, चैतन्य भागवत से कभी समय मिलेगा तो बोलूँगा, जब जगाई मधाई का उद्धार हो गया, तब मधाई ने क्या बोला? मधाई की प्रार्थना। कभी नहीं सुना ना आपने वो? सुने हैं? कुछ एक और तो भक्तों ने सुना है। और तब वह स्थापित करते हैं कि किस प्रकार से श्रीमन चैतन्य महाप्रभु कृपालु हैं। वो जो महाभोगी, महापापी था, आगे जाकर वह माधवानंद ब्रह्मचारी के रूप में प्रसिद्ध हुआ। भगवान का नाम जप करने से लखा हीरा नाम की वैश्या थी, वो परम वैष्णवी, परम हंस वैष्णवी बन गई। निमाई, जगाई जगाई और मधाई इसको ब्रह्मचारी ब्रह्मचारी के रूप में प्रसिद्ध हो गए, भगवान का नाम जप कर। नाम जप, वाणी को संयम किया, ब्रह्मचर्य अपने आप पालन होने लग जाएगा। भोगों से मन निवृत्त हो जाएगा। प्रभुपाद जिसको बोलते हैं छठे स्कंद में, जब तक कोई वाणी को संयमित नहीं करता, वह ब्रह्मचर्य का पालन नहीं कर सकता। वाणी को और जीव को दोनों को भगवान का प्रसाद ग्रहण करें, नाम जप करें, अपने आप ब्रह्मचर्य का पालन होने लग जाएगा। भोग की तृष्णा ही समाप्त हो जाएगी स्वाभाविक रूप से। और ऐसे तो वह पालन कर रहा था जामिल ब्रह्मचर्य का, लेकिन कहाँ टिक पाया? कोई कोई सिद्धांत नहीं टिकेगा, कलयुग सब कुछ ध्वस्त कर देता है, केवल नाम को नहीं तोड़ सकता। तो जो हम चर्चा कर रहे हैं, हरि चर्चा और हरि कथा, दिव्य ज्ञान, दिव्य नाम, इसी का आश्रय लेना। कौन? और इतना ज़्यादा प्रेशर है सब तरफ़ से कि दूषित होना मन का स्वाभाविक है। प्रभुपाद जी कहते हैं, अजामिल ने एक दृश्य देखा, वो पतित हो गया। यहाँ तो जगह जगह दृश्य है, वो तो लॉकडाउन है तो कोई दृश्य नहीं है, नहीं तो दृश्य हर जगह दृश्य उपस्थित है, कहाँ नहीं है। तो ऐसी स्थिति में मन का उद्वेलित होना स्वाभाविक है, लेकिन अगर भगवान के नाम का आश्रय लेते तो हम बच सकते ठीक है? ओके।